Hello friends, welcome to my YouTube channel Extrinsic Coaching. Gujarat Metro Rail Corporation that is GMRC आप कह सकते हो, उसमें एक बहुत बड़ा Notification आया है। बहुत ही अच्छी वैकेंसीज है फ्रेंड। अगर आप इंजीनियर ग्रेजुएट हो, अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है, अगर आपने साइंस किया हुआ है, अगर आपने बीएससी किया हुआ है, अगर आपने आईटीआई भी किया हुआ है, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया opportunity है फ्रेंड्स। तो इस opportunity को मिस मत करना। इस recruitment Notification के बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। क्या recruitment Notification है, क्या Syllabus होगा, कैसे आप एग्जाम को क्लियर कर सकते हो, क्या जॉब प्रोफाइल होता है, जॉब में कितना सैलरी मिलता है आपको, कंप्लीट डिटेल जो एक जॉब के लिए चाहिए वो सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा फ्रेंड्स। मेरे चैनल को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करना मत भूलना फ्रेंड्स। तो GMRC की अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो सबसे पहले गुजरात मेट्रो जो है वो पहले एक मेगालिंक प्रोजेक्ट था जिसका नाम था M E G A mega. First recruitment हुआ था 2017 में, सेकंड recruitment हुआ 2021-22 में, और ये एक्चुअली थर्ड recruitment है ऐसा आप कह सकते हो GMRC का। एससी, टीओ और जेई का जो recruitment होता है ये थर्ड recruitment है। GMRC में पैकेज बहुत ही बढ़िया मिलता है। GMRC के बारे में थोड़ा बहुत जाने तो एक स्पेशल पर्पस व्हीकल कंपनी है जो jointly owned by government of India and government of Gujarat है। तो यहाँ पे जो recruitment होता है ऑलवेज कॉन्ट्रैक्ट बेस पे होता है, तो काफ़ी लोगों को डर लगता है कि क्या सर इसके लिए प्रिपरेशन करना चाहिए, इसको ज्वाइन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। लेकिन इसके बारे में डिटेल में आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि ये फ्यूचर है इंडिया का और ये जॉब बहुत ही बढ़िया जॉब है। जो भी मेरे स्टूडेंट्स जॉब कर रहे हैं प्रीवियसली जो 2017 से ज्वाइन हुए हैं उसको एक्सपीरियंस बहुत ही बढ़िया है और वो बहुत ही सेटिस्फाइड है इस जॉब से। तो इन सब की हम डिटेल में इस वीडियो में बात करने वाले हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले बात करें तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, नाइन्थ जून तक आप अप्लाई कर सकते हो। पेमेंट भी आप ऑनलाइन कर पाओगे टेंथ मई टू नाइन्थ जून तक, और डेट ऑफ टेस्ट जो है आपका एग्जाम जो है वो जुलाई 23 में होने वाला है। अब कितनी वैकेंसीज है किसमें इसकी हम बात करें तो एस सी टी ओ में जो है बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है। एस सी टी ओ में ऑलमोस्ट 150 वैकेंसी है, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी opportunity है। आपने कोई भी इंजीनियरिंग ब्रांच से डिप्लोमा किया हुआ है या तो डिग्री किया हुआ है तो आप एलिजिबल हो। मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सीई, ईसी, ईसीई या आपने मतलब ओनली इलेक्ट्रॉनिक्स से किया हुआ है तब भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो फ्रेंड्स। एज लिमिट जो है वो 28 तक, 28 ईयर तक है। और यहाँ पे बेसिक जो है वो 33,000 है। उसके बाद सैलरी जो है आपकी टोटल मैं आपको बता दूं अराउंड 50 के प्लस होती है। अगर आप अहमदाबाद जैसे मेट्रो सिटी में पोस्टेड हो, एक्चुअली अहमदाबाद और सूरत में ही अभी मेट्रो प्रोजेक्ट स्टार्ट हो रहा है तो जनरली पोस्टिंग वहीं होता है जहाँ पे मेट्रो सिटी की वजह से आईडीए सबका अलग अलग होता है, जो इंडस्ट्रियल डीए कहते हैं फ्रेंड्स, और इसीलिए सैलरी अलग अलग होता है। लेकिन मिनिमम सैलरी आपको 45 टू 50,000 जो है ये इस रेंज में आपको सैलरी मिलेगी, सारे अलाउंसेस को मिला दो तो। तो सैलरी बहुत ही बढ़िया है, जॉब प्रोफाइल भी बहुत ही बढ़िया है फ्रेंड्स। देन बात करते हैं CRA की। अगर साइंस ग्रेजुएट्स हो आप, मतलब आपने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स डिसिप्लिन में बीएससी किया हुआ है, आप साइंस ग्रेजुएट हो तो वहाँ भी 46 वैकेंसी है, ये भी बढ़िया opportunity है, जिसे कस्टमर रिलेशंस असिस्टेंट कहा जाता है, यहाँ भी 28 ईयर तक की एज लिमिट है। उसके बाद बात करें जूनियर इंजीनियर की, तो ये पोस्ट सबसे बढ़िया पोस्ट है फ्रेंड्स। जेई इलेक्ट्रिकल, देखिए इस हर बार अब तक जितना भी वैकेंसी निकाला है मेट्रो ने, हर बार जेई का इतना वैकेंसी ऐसा बोला है। लास्ट टाइम तो ओवरऑल जेई का ही कुछ बहुत ही कम वैकेंसी था, मतलब सारी ब्रांच को मिला के। इस बार सेपरेट सेपरेट वैकेंसी दिया हुआ है, मतलब आपने अगर इलेक्ट्रिकल किया हुआ है तो आपके लिए 31 वैकेंसी है, आपने इलेक्ट्रॉनिक्स किया हुआ है तो 28 नंबर ऑफ वैकेंसी है, मैकेनिकल किया हुआ है तो 12 वैकेंसी है, और सिविल किया हुआ है तो 6 वैकेंसी है। तो ये जो टोटल वैकेंसी आप मिला दो तो ओवरऑल 77 वैकेंसीज है, और इसमें भी आपको सैलरी अराउंड 50 के जो है ये मिलने वाला है। यहाँ भी 28 ईयर तक की एज लिमिट है, तो यहाँ पे आप जो है ये opportunity बहुत ही बढ़िया है। मैं फ्रेंड्स बता दूँ, आपने डिप्लोमा किया हुआ है या तो डिग्री भी किया हुआ है तब भी आप इस recruitment के लिए एलिजिबल हो। डिग्री किए हुए बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है प्रीवियसली, मतलब जो डिग्री किए हुए हो मेरे इस कंपनी में जॉब ऑलरेडी कर रहे हैं 2017 से, तो ये बहुत ही अच्छा है। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि अगर आप आईटीआई पास हो, आपने फिटर या मतलब किसी भी ब्रांच से आपने आईटीआई किया हुआ है तो उसके लिए भी 58 नंबर ऑफ वैकेंसी है। एमटीएनआर फिटर जिसे कहा जाता है और मेंटेनर फिटर जिसे कहा जाता है, इसमें भी 25 ईयर तक की एज लिमिट जो है वो है। उसके बाद बात करें मेंटेनर इलेक्ट्रिकल की, तो उसमें भी 60 नंबर ऑफ वैकेंसी है। मेंटेनर इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो उसमें भी 33 वैकेंसी है। तो यहाँ पे अगर आपने आईटीआई इलेक्ट्रॉनिक्स किया हुआ है तब भी आपके लिए बहुत ही बढ़िया opportunity है। ऑलमोस्ट 25 टू 30,000 तक का सैलरी आपको यहाँ भी मिलेगा। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इस Notification में जो लाइन है वो ये है, candidate also along with the higher qualification in respective discipline can also apply। मतलब आपका हायर क्वालिफिकेशन मतलब आपने बीई बीटेक किया हुआ है या तो आपने एमटेक भी किया हुआ है, तब भी आप जो है इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो। तो ये बहुत ही बड़ा न्यूज़ है फ्रेंड्स। डीआरडीओ सेप्टम 10 का जो एग्जाम निकला था लास्ट टाइम आपको पता है, उसमें बी वालों को अलाउ नहीं किया था। उसमें क्लियरली लिखा था कि हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तो आप फॉर्म फिल नहीं कर सकते, यहाँ पे आप एलिजिबल मेट्रो में रहते हो। तो ये बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है। मैक्सिमम क्वालिफाई होने वाले भी बी के स्टूडेंट ही होते हैं।
सारी वैकेंसीज प्रोविजनल है, ये इंक्रीज या डिक्रीज हो सकती है। तो पोजीशन जो है एडवर्टाइजमेंट का, हाँ टेक्निकल पोस्ट है और पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए जो है वो मतलब काफ़ी सारी पोजीशंस है जो अवेलेबल सीट्स नहीं होंगे, ऐसा यहाँ पे बताया हुआ है। रिलैक्सेशन दिया जाएगा S C S T O B C को। क्वालिफिकेशन मिनिमम क्या चाहिए हर एक में बताया हुआ है आपको, डिप्लोमा, डिग्री या आई टी आई रिस्पेक्टिव जो भी क्वालिफिकेशन है आपका, बी एस सी वगैरह वो चाहिए। देखिए जॉब प्रोफाइल क्या होता है, लिखा हुआ है कि एस सी टी ओ का जॉब प्रोफाइल होता है वो इंटर चेंजेबल होता है in nature as per requirement of metro rail corporation. S C T O का जो मतलब स्टेशन कंट्रोलर और ट्रेन ऑपरेटर का जो होता है, हाँ मतलब स्टेशन कंट्रोलर आप समझ सकते हो, मतलब जो आपका स्टेशन पे रहता है, जो पूरे स्टेशन को कंट्रोल करता है, और ट्रेन ऑपरेटर मतलब जो ट्रेन चलाता है, आप कह सकते हो ट्रेन का ड्राइवर। हाँ, तो वो एससी में भी काफ़ी लोगों को रखा जाता है, काफ़ी लोगों को टीओ में रखा जाता है, काफ़ी उसके बाद काफ़ी चेंज किया जाता है। ट्रेन चलाना है आपको और कुछ नहीं। हाँ, और उसके जो सेंटर्स होते हैं, ऑपरेशन कंट्रोल सेंटर होता है, कस्टमर केयर सेंटर होता है, आपका डीओपीटी सेंटर जो होता है, हाँ डेपो होता है जिसे कहा जाता है, तो वो हर जगह पे आपका पोस्टिंग होता है। और ये जॉब भी बहुत ही बढ़िया जॉब है फ्रेंड्स। तो जॉब प्रोफाइल यहाँ पे मैं एक और चीज़ बता दूँ, ये शिफ्ट में भी जॉब पॉसिबल हो सकता है। हाँ, आपको मॉर्निंग शिफ्ट, नाइट शिफ्ट भी यहाँ पे मिल सकता है। जो प्रोफाइल ऑफ सीआरए जो है, हाँ वो इंटरेक्शन है आपका कस्टमर्स के साथ जो होता है, हाँ आपका कस्टमर केयर सेंटर से कहा जाता है, और कैटरिंग जो होता है, हाँ उसमें पोस्टिंग किया जाता है। यहाँ भी शिफ्ट ड्यूटी में काम होता है, twenty four by seven basis यहाँ भी जो है वो पोस्टिंग मिलता है। ड्यूटी आवर होता है जो स्टेशन कंट्रोलर का और एस सी टी ओ का और सी आर ए का, वो अराउंड एट टू ट्वेल्व आवर का होता है daily. Then job profile of JE जो है, हाँ देखिए यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूं, ये जॉब प्रोफाइल मैं सारी आपको बता रहा हूँ, लेकिन जो मेरे स्टूडेंट्स जॉब कर रहे हो बता रहे थे कि सर ये गवर्नमेंट जॉब जैसा ही है, job profile almost government job जैसा ही है आपका। ये एक्चुअली एस पी वे है, इसका मतलब स्पेशल पर्पस व्हीकल है, तो थोड़ा बहुत एनवायरनमेंट प्राइवेट जैसा होगा, लेकिन जॉब प्रोफाइल बिल्कुल गवर्नमेंट जॉब जैसा है। और यहाँ पे एक और बात लिखी हुई है कि पाँच साल का कॉन्ट्रैक्ट होगा। ये हर बार कोई भी मेट्रो में होता है, सिर्फ गुजरात में नहीं, आप कहीं भी देख लो मेट्रो में। और मैं आपको ये गारंटी के साथ कहता हूँ कि कॉन्ट्रैक्ट देखो, अब तो नई नई Recruitment आ रही है, तो पुराना कॉन्ट्रैक्ट जो है, जो अच्छा काम करेंगे उसका ईजिली कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू होगा, तो आपका जॉब चला जाएगा ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपका एक्चुअली मैं बात बताऊँ, पाँच साल भी नहीं, सेवन ईयर्स तक आपका जॉब जो है वो फिक्स है। कैसे सेवन ईयर्स सर, इसकी बात हम आगे डिटेल में करेंगे। सो जॉब प्रोफाइल जो है जूनियर इंजीनियर का, हाँ वो भी मेंटेनेंस का होता है, different electrical rolling stock lift escalator जो होता है, E N M power supply stores वगैरह जो होता है, हाँ सिग्नलिंग एंड टेलीकॉम अगर इसी आपने किया हुआ है तो automatic fire collection, rolling stock, SCADA stores वगैरह जो है उसका आपको देखना है। मैकेनिकल सिस्टम, ट्रेन मेंटेनेंस आपका मैकेनिकल इंजीनियर किए हुए तो handling, operating of tower wagon and shunting, ये सारा जो है, हाँ नाइट शिफ्ट भी इसमें भी आ सकता है।
जॉब प्रोफाइल मेंटेनर का जो है वो various system process connection with the operation maintenance metro train and installation execution of the various system like lift, escalator, track, structure, traction, E and M, signalling, telecom, इन सब में मेंटेनर का जॉब प्रोफाइल रहता है। यहाँ भी नाइट शिफ्ट आ सकता है, तो ये हर ड्यूटी में नाइट शिफ्ट की पॉसिबिलिटीज रहती है, ठीक है। नेक्स्ट बात आपको बता दूं कि यहाँ पे जो है पेपर जो होगा वो based on the eligible candidate होगा क्वालिफिकेशन पे, और रिटन टेस्ट होगा 100 मार्क का, और एक गुजराती लैंग्वेज टेस्ट होगा 20 मार्क का। मतलब તમે ગુજરાતી છો તો તમારી માટે આ બેસ્ટ opportunity છે, बिकॉज यहाँ पे गुजरात वालों के लिए ही 20 मार्क का अलग से लैंग्वेज टेस्ट है जो क्वालिफाई करना कंपलसरी है, जो ये बाहर वाले नहीं कर पाएंगे फ्रेंड्स। તો તમે ગુજરાતી છો તો તમારા માટે આ બેસ્ટ opportunity છે, સમજી લેજો। एग्जामिनेशन पैटर्न की बात करें तो for station controller, train operator, जो कस्टमर रिलेशन असिस्टेंट है उसके लिए जो एग्जामिनेशन पैटर्न यहाँ पे दिया हुआ है, Gujarati language 20 marks, logical ability and reasoning जो है वो 20 मार्क्स। देखो इसके लिए logical ability, reasoning and quantity aptitude 20 marks का जो है इसके लिए एक पूरा Playlist मेरे चैनल पे अवेलेबल है, उतना Playlist आप कर लोगे मोर देन इनफ है आपकी प्रिपरेशन के लिए। जनरल इंग्लिश जो है ये भी मैंने डिटेल में करवाया हुआ है, ऑलमोस्ट 25-27 वीडियो से लाइव लेक्चर्स लिए हुए हैं फ्रेंड्स। ये भी 20 क्वेश्चन जो है 20 मार्क का इजीली आपका वहां से कवर हो जाएगा। एंड टेक्निकल नॉलेज जो 40 मार्क का है, 40 क्वेश्चन है, उसका Syllabus डिटेल में मैंने बताया हुआ है। Syllabus अभी जो है वो अवेलेबल होगा ऐसा बताया हुआ है, लेकिन मैंने आपको Syllabus लास्ट टाइम भी जब Recruitment निकला था पहले बता दिया था, वही Syllabus था। इस टाइम भी Syllabus मैं पहले से आपको बता दे रहा हूँ। मेरा वीडियो जो है जिसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड कर दूंगा और कमेंट सेक्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा। तो पूरा Playlist है GMRC का, इवन लास्ट ईयर जो पेपर लिया था वो मैंने पूरा सॉल्व भी करवाया हुआ है, तो वो भी आप जाके देख सकते हो। मेंटेनर के लिए भी यहाँ पे technical knowledge 40 marks, Gujarati language 20 marks, logical ability and reasoning 15 question है, क्वांटिटी एप्टीट्यूड 10 क्वेश्चन है, जनरल इंग्लिश के 15 क्वेश्चन है। तो मैक्सिमम जो है आपका टेक्निकल नॉलेज जो है मैक्सिमम मार्क्स कवर करता है। यहाँ पे नेगेटिव मार्क है 1/4, मतलब 0.25 नेगेटिव आपका होगा। कट ऑफ स्कोर जो है वो डिसाइड होगा, टोटल स्कोर आपका जो होगा उस पे वो GMRC डिसाइड करेगा, ठीक है। क्वालिफाइंग होता है, ये शॉर्ट लिस्टिंग के लिए टेस्ट है। उसके बाद होता है मेडिकल एग्जामिनेशन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। अगर आपका मतलब आई जो है, हाँ, वो कुछ लिमिट से आगे नंबर से आपके आंख के, तो यहाँ वो GMRC में अलाउ नहीं होता। हाँ, जो क्वालिफाई होता है, क्योंकि पिछली बार मेरे कुछ स्टूडेंट्स का मेडिकल एग्जामिनेशन क्लियर नहीं हुआ था और इसकी वजह से उसको जॉब नहीं मिल पाया था। तो मेडिकल बोर्ड जो है civil surgeon at Ahmedabad Gandhinagar will be authority to conduct the medical examination. ये फर्स्ट टाइम जो मेडिकल एग्जामिनेशन होगा वो कैंडिडेट का वो बॉन्ड बाय GMRCL, मतलब वो GMRC जो है वही जो है मेडिकल एग्जामिनेशन आपको करवाएगा, मतलब आपको कोई खर्चा नहीं करना है उसमें। अगर सेकेंड टाइम करना पड़ा तो आपको खुद को जो है वो खर्चा करना पड़ेगा।
ठीक है। जो लेजिक सर्जरी अगर किया है किसी कैंडिडेट ने तो एलिजिबल नहीं है, जो मैं आपको बता रहा था फ्रेंड्स, ये आई का लेजिक सर्जरी अगर आपने करवाया हुआ है तो आप कोई भी पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हो तो अप्लाई मत करना, गलत सर्टिफिकेट नहीं मिल पाता, यहाँ पे बहुत मुश्किल है। तो ऐसा बिल्कुल सोचना भी मत कि गलत सर्टिफिकेट लेके जाएंगे और हमारा हो जाएगा, ठीक है। एग्जामिनेशन में अपीयर होने के लिए, मेडिकल टेस्ट में अपीयर होने के लिए, उसके बाद एक साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है, उसमें भी अपीयर होने के लिए किसी भी जगह पे आपको कोई भी रीएम्बर्समेंट नहीं मिला दिया जाता है, इस बात का ख्याल रखना, ठीक है। उसके बाद बॉन्ड जो है, जैसे मैं आपको बताया कि आपको यहाँ पे minimum three year including training, हाँ आपको बॉन्ड करना होता है। ट्रेनिंग एंड कॉन्ट्रैक्ट पीरियड जो है आपका पाँच साल का है। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, देखो टोटल आपका जो जॉब होगा वो टोटल सेवन ईयर्स का जॉब होगा, क्योंकि पहले दो साल तो ट्रेनिंग होता है, प्लस पाँच साल का आपका ट्रेनिंग एंड कॉन्ट्रैक्ट पीरियड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो इस पे स्केल में टोटल सेवन इयर्स आप जॉब करना है आपको। देखो स्टाइपेंड कितना दिया जाता है ट्रेनिंग के दौरान, ये भी मैं आपको बता दूं। जो एस सी टी ओ है उसको sixteen thousand first year, second second year eighteen thousand, ये फिक्स स्टाइपेंड मिलता है। सी आर ओ के, के लिए fourteen thousand first year, sixteen thousand second year, JE के लिए sixteen thousand first year, eighteen thousand second year और मेंटेनेंस के लिए twelve thousand first year, fourteen thousand second year. इतना स्टाइपेंड जो है वो मतलब ट्रेनिंग के दौरान दिया जाता है। देखिए ये Job opportunity बहुत ही बढ़िया है फ्रेंड्स। एप्लीकेशन की फीस टोटल सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है जनरल के लिए, एस सी ओ बी सी के लिए थ्री हंड्रेड और S T, S T E W S के लिए वन फिफ्टी रुपीज़ है। कैसे अप्लाई करना है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है आपको क्या क्या चाहिए रजिस्टर्ड ईमेल आईडी से, वो डिटेल जो है पूरा यहाँ पे दिया हुआ है, स्टार्ट डेट से लेके एंड डेट तक। आप यहाँ इस साइट पे क्लिक करके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो इजीली आप फ्रेंड्स कर पाओगे। पेमेंट जो है वो ऑनलाइन मोड से ही करना है, यहाँ पे क्लियरली दिखा हुआ है। क्या क्या फोटोग्राफ की रिक्वायरमेंट ये भी दिखा हुआ है। देखो GMRC में पर्टिकुलर जो भी लिखा हुआ है, सिग्नेचर, इमेज क्या क्या चाहिए वो कंप्लीट करना है। इसमें कोई भी मतलब आप लेजीनेस जो है वो मत रखना, क्योंकि अदरवाइज आप आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा और आपको एग्जाम में अलाउ नहीं करेंगे फ्रेंड्स। मैंने देखा हुआ है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन जो है वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको ये सब ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए जनरल इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, क्या क्या चाहिए। अगर आप कैंडिडेट हो, गवर्नमेंट जॉब कर रहे हो, पीएसयू में जॉब कर रहे हो, तो आपको एनओसी भी लाना पड़ेगा, मतलब नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी चाहिए। यहाँ पे अगर आप गुजराती हो, गुजरात के हो और इंजीनियरिंग आपने किया हुआ है तो बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है फ्रेंड। देखो अगर आप लेट रिपोर्टिंग करते हो एग्जामिनेशन हॉल में तो आपको जो है हाँ एग्जामिनेशन में अलाउ एक्चुअली नहीं किया जाता है। और आपको एक बात और बता दूं, आपका ओरिजिनल आईडी प्रूफ जो है वो साथ में लेके जाना होता है, अदरवाइज भी आपका एग्जामिनेशन हॉल में अलाउ नहीं किया जाता है। यहाँ पे बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स होते हैं, ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है। ये पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था, पिछली बार काफ़ी लोग बहुत दूर दूर से आए थे और क्योंकि उसके पास ओरिजिनल आईडी प्रूफ नहीं था तो उसको एग्ज़ाम देना अलाउ नहीं किया था फ्रेंड्स। अगर आपको Syllabus जानना है इसका, तो इसका मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, इस पर आप देख सकते हो। जो प्रोफाइल के बारे में मैंने आपको बात किया कि जो प्रोफाइल जो है बहुत ही बढ़िया है, आपको ऐसा लगेगा कि आप गवर्नमेंट जॉब कर रहे हो। रेलवे का फ्यूचर बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स। अभी तो गुजरात में मेट्रो स्टार्ट हुआ है, काफ़ी सारे सिटी में मेट्रो स्टार्ट हुआ है, काफ़ी सारे मेट्रो स्टार्ट होना बाकी है। एक बार आपको मेट्रो का एक्सपीरियंस हो गया तो आप जो मेट्रो रेल का एक्सपीरियंस हो गया मतलब आपको, तो आप कहीं भी जॉब इजीली कर सकते हो। अभी तो सिर्फ गुजरात में भी अहमदाबाद और सूरत में तो स्टार्टिंग फेज में है, तो मैक्सिमम चांस है कि सूरत में जो है स्टार्टिंग फेज में वहाँ पे आपको पोस्टिंग मिले। तो यहाँ पे सैलरी भी अच्छा है, जॉब प्रोफाइल भी अच्छा है। आप बेसिक जो जॉब करते हो कोई भी, जैसे गवर्नमेंट जॉब आप बात करो जहाँ पे आपको फाइव ईयर फिक्स नाइन थाउजेंड या थर्टी थ्री थाउजेंड में जॉब करना पड़ता है, उससे अच्छा यहाँ पे अलाउंसेस बहुत ही बढ़िया मिलते हैं। रेलवे में अलाउंसेस बहुत ही बढ़िया होते हैं। मेट्रो रेल ही है, रेलवे पूरा प्राइवेटाइज होने जा रहा है, आपको पता ही है। तो अगर रेलवे प्राइवेटाइज हो भी जाएगा तो वहाँ भी आपको बहुत ही अच्छा opportunity मिलेगा फ्रेंड्स। तो अगर आप इंजीनियर हो, आपने डिप्लोमा या डिग्री किया हुआ है, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा opportunity है फ्रेंड्स, इसको मिस मत करना। लास्ट डेट जो है वो नाइन्थ जून है, तो उससे पहले जो है आप अप्लाई कर देना। और इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी आपको है, कुछ भी आपको डाउट है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हो। मैं सारे डाउट्स आपके सोल्व करने की कोशिश करूँगा। फिर भी आपको मेरे Telegram Channel को ज्वाइन करना है, अगर यूट्यूब पे डाउट नहीं पूछना है तो Telegram Channel का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगा, जो specially GMRC SC JE के लिए मैंने बनाया हुआ है, तो वहाँ भी जाके आप मुझे डाउट जो है वो पूछ सकते हो friends. Thank you very much.